हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल एम एस क्लासेस पर। यह हमारा Geography का part 8 वीडियो होने वाला है। Geography part 7 भी हम लोग पढ़े थे, उसमें हम लोग सौरमंडल क्या है बस इतना ही पढ़े थे और ऊपर का थोड़ा बहुत पढ़े थे। अब हम इसमें सूर्य आगे भी पढ़ेंगे, ग्रह पढ़ेंगे। यहाँ सबसे पहले हम पढ़ने जा रहे हैं ये शब्द की उत्पत्ति। देखिए शब्द की उत्पत्ति क्या है, कहता है कि ऐसे बहुत से शब्द जिनका उपयोग हम एक भाषा में कह करते हैं, मतलब ऐसे बहुत से शब्द हैं जिनका उपयोग हम एक भाषा में करते हैं, अक्सर वे दूसरी भाषाओं के लिए भाषाओं के लिए शब्द हो सकते हैं, मतलब दूसरी भाषाओं के लिए शब्द हो सकते हैं। उदाहरण के लिए Geography एक अंग्रेजी शब्द है। Geography क्या है? अंग्रेजी शब्द है। Geography कौन सा शब्द है? अंग्रेजी। यह ग्रीक भाषा से लिया गया है, मतलब Geography को किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक भाषा से। Geography को किस भाषा से लिया गया है? ग्रीक भाषा से, जिसका अर्थ है पृथ्वी का विवरण। मतलब Geography जो है ग्रीक भाषा से लिया गया है और उसका अर्थ होता है पृथ्वी का विवरण, मतलब पृथ्वी के बारे में हम लोग जानेंगे। अच्छा, यह दो ग्रीक शब्दों से, मतलब Geography जो है दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। Geography जो है वो कितने ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है? दो ग्रीक शब्दों से, जियो, जी, दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। जी, जिनमें जी शब्द का अर्थ है पृथ्वी, मतलब Geography है जो, तो वो जी शब्द जो है उसका अर्थ क्या होता है? पृथ्वी। और एवं ग्राफिया, मतलब कि दो वो Geography जो है एक तरह से अंग्रेजी शब्द है। Geography कौन सा शब्द है? अंग्रेजी शब्द। यह ग्रीक भाषा से लिया गया है, मतलब Geography को कहाँ से लिया गया है? ग्रीक भाषा से लिया गया है और यह दो ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है। मतलब Geography जो अंग्रेजी शब्द है वो दो ग्रीक भाषा से मिलकर बना है और एक जो ग्रीक भाषा है जी, जिनमें जी, जी शब्द का अर्थ होता है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ है लिखना। आइए पृथ्वी के संबंध में और अधिक जानें। सम, सिंपल समझिएगा, इस लाइन में आपको समझना है, रटने से कुछ होने वाला नहीं है, रटते रहिएगा भूल जाइएगा। समझिए, Geography कौन सा शब्द है? अंग्रेजी शब्द है। Geography कहाँ से लिया गया है? ग्रीक शब्द से लिया गया है। अच्छा चलिए, ग्रीक, ग्रीक शब्द से Geography लिया गया है, मतलब Geography जो है अंग्रेजी भाषा है, अंग्रेजी शब्द है और इसको ग्रीक से लिया गया है। और ग्रीक का दो शब्द, मतलब ग्रीक का दो शब्द, एक तो लिया है जी, जी ई जी और दूसरा लिया गया है ग्राफिया, G R A P H I A, graphia. जी का अर्थ होता है पृथ्वी एवं ग्राफिया का अर्थ होता है लिखना। आया बात समझ में? अब देखिए हम आगे की तरफ बढ़ते हैं। ये कहता है जियोलॉजी। जियोलॉजी का मतलब होता है पृथ्वी का अध्ययन। जियोलॉजी का मतलब क्या होता है? पृथ्वी का अध्ययन। और मेट्री, जियोमेट्री यानी कि पृथ्वी का मापन। जियोइड, जियोइड का यानी कि पृथ्वी का आकार। जियोइड का मतलब क्या हो जाएगा? पृथ्वी का आकार के अनुरूप। तो ये जियो से तीन वर्ड यहाँ पे जोड़ा गया, जियोलॉजिया यानी पृथ्वी का अध्ययन, जियोमेट्री यानी पृथ्वी के मापन, और जियो, जियो, जियो जियोऑइड यानी पृथ्वी के आकार के अनुरूप। अब हम जानते हैं सूर्य के बारे में। सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। सूर्य कहाँ स्थित है? सौरमंडल के केंद्र में स्थित है। यह बहुत बड़ा है एवं अत्यधिक गर्म गैसों से बना है। सूर्य बहुत बड़ा है और किस चीज से बना है? गर्म गैसों से बना है। इसका खिंचाव बल, मतलब कि सूर्य का जो खिंचाव बल, इससे सौरमंडल को बांधे रखता है। सौरमंडल को बांधे रखता है किसके बल से? तो सूर्य के खिंचाव बल से। मतलब सूर्य जो है उनका जो खिंचाव बल है, उस खिंचाव बल के कारण सारा जो सौरमंडल है वो एक तरह से बंधा हुआ है। सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा लेते हैं। कौन चक्कर लगाते हैं? बुध। उसके बाद कौन? शुक्र। तो ये सब आप समझ गए हैं कि ये जो भी ग्रह हैं सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं तो किस चीज के कारण? वो खिंचाव बल के कारण, मतलब खिंचाव बल के कारण सारा सौरमंडल स्थित है। लेकिन हम इसकी अत्यधिक तेज उष्मा, मतलब सूर्य के अत्यधिक तेज उष्मा को महसूस नहीं करते हैं। सूर्य के बहुत अधिक तेज उष्मा होता है लेकिन उस उष्मा को हम महसूस नहीं करते हैं, क्योंकि सबसे नजदीक का तारा होने के बावजूद भी यह हमसे बहुत दूर है। मतलब सूर्य सबसे नजदीक का तारा है। हम लोग तारा में सूर्य का ही नाम सुनते आते हैं, भाई सूर्य एक तारा है। सूर्य क्यों तारा है पहले ये बताइए, क्योंकि सूर्य का अपना प्रकाश है, अपना उष्मा है। तो सूर्य का अपना प्रकाश है और अपना उष्मा होने के बावजूद, और यह एक तारा है और यह हमारे सबसे नज़दीक है, और सबसे नज़दीक होने के बावजूद भी यह हमसे इतना दूर है कि हम इसके उष्मा को महसूस कर सकते हैं। आप ये मत सोचिएगा कि जो सूर्य भगवान को हम उष्मा को महसूस कर रहे हैं तो सूर्य भगवान की गर्मी इतने भर है। सूर्य भगवान की गर्मी बहुत अधिक है, लेकिन हमसे काफ़ी दूर है ये, जिसके कारण हम उनकी उष्मा को महसूस कर सकते हैं। सूर्य, सूर्य पृथ्वी से लगभग 15 करोड़ किलोमीटर की दूरी पे है। सूर्य की दूरी पृथ्वी से कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य की दूरी पृथ्वी से कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर। अब तो मुझे नहीं लगता है कि आप भूले होंगे, तो जल्दी बता दीजिए सूर्य और पृथ्वी की दूरी कितनी है? तो 15 करोड़ किलोमीटर। तो देखिए सूर्य के बारे में हम लोग पढ़ लिए, सूर्य के बारे में हम लोग समझ लिए, सूर्य के बारे में हमने ये पढ़ा है कि सूर्य सौरमंडल के केंद्र में स्थित होता है। इसके खिंचाव बल के कारण सौरमंडल में सभी, मतलब जो भी, ए, मतलब इसके खिंचाव जो बल होता है सौरमंडल को बांधे रखता है। सूर्य सौरमंडल के लिए प्रकाश और उष्मा का एकमात्र स्रोत है। प्रकाश और उष्मा का स्रोत कौन है सौरमंडल का? तो सूर्य है। और इस यह हमसे दूरी कितने हैं, मतलब सूर्य की जो दूरी है पृथ्वी से कितनी है? 15 करोड़ किलोमीटर। सूर्य के बारे में हमने पढ़ लिया, जितना कॉन्सेप्ट था वो हमने याद कर लिया और अपने माइंड में सेट कर लिया। अब हम पढ़ते हैं ग्रह। अच्छा, ग्रह क्या है? हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं, ये तो हमने पहले ही देख लिया है। हमारे सौरमंडल में 8 ग्रह हैं। सूर्य से दूरी के अनुसार, ये दूरी के अनुसार आपको याद कर लेना है कि भाई दूरी के अनुसार पहला जो ग्रह है क्या है? बुध है, दूसरा शुक्र है, तीसरा पृथ्वी है, उसके बाद चौथा मंगल है। ये मंगल हो गया, उसके बाद बृहस्पति, शनि, यूरेनस और नेपट्यून, ये 8 ग्रह हैं। इस 8 ग्रह को आप याद कर लीजिएगा।
एक मैंने बताया था इसके पहले वाले वीडियो में आंतरिक ग्रह और बाह्य ग्रह। आंतरिक ग्रह में चार होते हैं और बाह्य ग्रह में चार होते हैं, कुल मिला के आठ होते हैं। आप क्या कीजिएगा, यही चार चार याद कर लीजिएगा कि भाई चार आंतरिक ग्रह और चार बाह्य ग्रह। तो चार आंतरिक ग्रह में क्या क्या है? बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, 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 यानी चार आंतरिक ग्रह बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल ये है। और चार बाह्य ग्रह क्या है? बृहस्पति, शनि, यूरेनस तथा नेपच्यून। तो बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून, ये बाह्य ग्रह है। ये कौन से ग्रह है? बाह्य ग्रह। ये मैंने आपको बता दिया था पहले ही। आंतरिक ग्रह चट्टान के बने होते हैं, बाह्य ग्रह द्रव और गैस के बने होते हैं। अब कोई आपसे पूछे कि भैया तनी बताइए तो आंतरिक ग्रह किस चीज़ के बने होते हैं, तो चट्टान के बने होते हैं। और बाह्य ग्रह किस चीज़ के बने होते हैं? द्रव और गैस के बने होते हैं। आंतरिक ग्रह कौन कौन सा है? तो बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल। ऐसे करके आप लोग याद कर लीजिए और मुझे लगता है कि इतना मैं रिपीट किया हूं आपके माइंड में जरूर सेट हो गया होगा। ये ग्रह आपको मैंने समझा दिया। अब यहाँ थोड़ा सा आप आगे बढ़िए, देखिए ये एक ट्रिक बनाया है लोग, सूर्य से उनके दूरी के अनुसार अंग्रेजी में ग्रहों के नाम याद रखने का आसान तरीका। मतलब अंग्रेजी में ग्रहों के नाम रखने के लिए इन्होंने बनाया है my very efficient mother just served us nuts. M for Mercury हो गया, बी फॉर वेनस हो गया, ई फॉर अर्थ हो गया, एम फॉर मार्स हो गया, जे फॉर जुपिटर हो गया, एस फॉर सैटर्न हो गया, you for Uranus हो गया, एन फॉर नट्स हो गया। तो इसको याद कर लीजिएगा। क्या याद करना है? My very efficient mother just serve nuts, ये इंग्लिश के लिए है। आगे की तरफ हम बढ़ते हैं। सौर मंडल के सभी आठ ग्रह एक निश्चित पथ पर सूर्य का चक्कर लगाते हैं। मतलब सौर मंडल के जो भी आठ ग्रह हैं वो एक निश्चित पथ पर सूर्य के चक्कर लगाते हैं। मतलब एक पथ होता है, एक रास्ता होता है जिसपे ये सभी ग्रह चक्कर लगाते हैं। ये रास्ते दीर्घ वृत्ताकार में फैले हुए होते हैं। ये जो रास्ते हैं वो कैसे होते हैं? दीर्घ वृत्ताकार फैले हुए रास्ते में होते हैं। अच्छा, और ये कक्षा कहलाते हैं। मतलब कि जो ग्रह चक्कर लगाते हैं उस ग्रह को हम क्या कहते हैं? कक्षा। जो ग्रह चक्कर लगाते हैं उसको क्या कहते हैं? कक्षा कहते हैं। अब आप भूलिएगा नहीं, बुध सूर्य के सबसे नजदीक है। बुध सूर्य के सबसे नजदीक है, मतलब सूर्य के सबसे नजदीक कौन है? तो बुध है। बस इतना आप समझ लीजिए, बुध सूर्य के सबसे नजदीक है।
अच्छा, दूसरा चीज, अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर एक चक्कर लगाने में इसे अट्ठासी दिन लगते हैं। मतलब जो बुध है वो अपनी कक्षा में सूर्य के चारों ओर अट्ठासी दिन में चक्कर लगा लेता है। बुध सूर्य के सबसे नज़दीक होता है, मतलब कि सूर्य का, सूर्य के बाद जो पहला ग्रह है, अगर कोई ग्रह है तो उसका नाम क्या है? बुध है। वो अट्ठासी दिनों में सूर्य का चक्कर लगा लेता है। हमारा पृथ्वी कितने दिनों में चक्कर लगाता है सूर्य का? तीन सौ पैंसठ दिन में। पृथ्वी जो है सूर्य का चक्कर कितने दिनों में लगाता है? तीन सौ पैंसठ दिन में, थ्री हंड्रेड सिक्सटी फाइव डेज। और कुछ आवर्स भी होते हैं, मैं यहाँ पे एक नॉर्मली बता दिया। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना गया है। ये इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है, इस कॉन्सेप्ट को जानना हमारे लिए बहुत ही जरूरी है। कोई आपसे पूछ दे कि भाई पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसको माना गया है, तो शुक्र को। शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह माना गया है। शुक्र को पृथ्वी का क्या माना गया है? जुड़वा ग्रह। अच्छा देखिए, शुक्र को पृथ्वी का जुड़वा ग्रह तो माना गया है, तो क्यों माना गया है ये बताइए हमें। क्योंकि इसका आकार एवं आकृति लगभग पृथ्वी के ही समान है। तो भाई पृथ्वी का जुड़वा ग्रह किसको कहा गया है? शुक्र को कहा गया है। क्यों कहा गया है? क्योंकि शुक्र का आकार और आकृति पृथ्वी के ही समान है। शुक्र का आकार और आकृति पृथ्वी के समान है। यहां तक मैंने आपको समझा दिया। अब देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, कहता है कि अभी तक, अभी तक प्लूटो भी एक ग्रह माना जाता था। मतलब अभी तक प्लूटो को भी हम एक ग्रह मानते थे और जानते थे कि प्लूटो भी एक तरह का ग्रह है। परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन, अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन जो है, इस खगोलीय संगठन की बैठक हुई और बैठक कब हुई थी? अगस्त 2006 में। परंतु अंतर्राष्ट्रीय खगोलीय संगठन ने अपनी बैठक अगस्त 2006 में यह निर्णय लिया कि कुछ समय पहले खोजे गए अन्य खगोलीय पिंड तथा प्लूटो बौने ग्रह कहे जा सकते हैं। मतलब कि कहने का मतलब ये है, प्लूटो को भी एक ग्रह के रूप में माना जाता था, लेकिन खगोलीय संगठन जो अगस्त 2006 में जो बैठक ली उसमें प्लूटो को ग्रह से हटा दिया, बोला कि भाई ये ग्रह नहीं है, लेकिन फिर भी उनको ये बताया कि भाई प्लूटो को हम बौने ग्रह कहेंगे। तो अब यहाँ पे क्वेश्चन ये बन सकता है कि भाई बौने ग्रह किसको कहते हैं? तो प्लूटो को कहते हैं। बौना ग्रह किसको बोलते हैं भाई? प्लूटो को बोलते हैं। ए बौना ग्रह किसको है, किसका नाम बौना ग्रह है भाई? तो प्लूटो है। प्लूटो बौना ग्रह है। और टोटल ग्रह कितना है? आठ गो है। तो चार गो आंतरिक ग्रह और चार गो बाह्य ग्रह और बौना ग्रह प्लूटो यहाँ पे कह दिया लोग। खगोलीय संगठन कब कहा लोग? तो 2006 में कहा लोग। तो देखिए आपको मेरे तरफ से ये पूरा कोशिश था कि बहुत अच्छे से समझाएं ताकि आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। अगला जो हमारा आ, हमारा वीडियो होगा वो पृथ्वी चंद्रमा, उसमें हम पढ़ेंगे और वो हमारा Geography part 9 होगा। अभी Geography पार्ट हम 8 को ही फिनिश करते हैं। बाय बाय। चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए, आपसे रिक्वेस्ट है। Bye bye.